है रो दोस्तो आग मैं आपके लिए के आया हूं मातर ग्यारा सुरुपे में आप घर बैठे बैठे इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो और बिजनेस की बात करें दोस्तों यह है नमकीन का जो लाइव जो आज के दिन बिखते हैं मार्किर में बहुत सारी दुकाने आपने द स्टार्ट कर सकते हो पूरा डिटेल से बताने वाले हो मातर ग्यारा सुरुपे आपके पास है तो इस बिजनेस को बड़ी आसानी से कर सकते हो अगर आप चाहो मार्किर में दुकान करना है तो मातर जादा नहीं पचास अजार रुपे हैं बहुत ही अच्छा खासा सेट पहिने के लाख रुपे से जादा दुकान से कमा सकते हो लेकिन आज बात करने वाले दोस्तों हम मातर 1100 रुपे में क्योंकि 1100 में ये बिजनेस कैसे स्टार्ट होगा तो पूरा बताने वाला हूं तो वीडियो को सुरू से लेकर आज तक जुरूर देखना दोस्तों तो आप आपको पूरी जानकारी समझ में आएगी बहुत सारे लोग इसको घर से कर रहे हैं तो मैंने भी सोचा कि सबी के पास पैसा नहीं है और कम से कम पैसे में ज्यादा ज्यादा प्रोफिट कैसे कमाया जाए या चाहो तो पार्ट टाइम भी कर सकते हो इसको लेडिज भी कर सकत और चैन्स का काम है इसको बाहर बेचना तो पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ कि खर्चा 11 सुरुपे में कैसे स्टार्ट होगा तो फटा फट वीडियो को स्टार्ट करते हैं आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट एक वीडियो के लाइक कर देना चैनल पर नई है और 11 रुपे की बात करें तो सबसे पहले आपको बेच लेना पड़ेका इसमें और टेल लेना पड़ेका और एक जो वजन काटा आता है जो वजन करने के लिए वह आपको तीन ही चीज़े लेनी है और ऑचौथी चीज़े दोस्तो पैकिंग के लिए जू आप थेली देख इस टाइप की जो थेली ट्रांस्परेंट थेली आती जो पैकिंग दुकान पर बड़ी आसानी से मिल जाएगी अगर आपको चार चीजी आपके पास है तो आप अपने घर से ही इन छोटे से बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो और जैसे जैसे दीरे-दीरे आपका जैसे माल बि बेशन है वो मार्केट से ले लेना है बाकी जो कॉमन आइटम घर पे हर चीज के रहता है यह लोगों पास गेंश्चुला वगरा सब कुछ हर घर में मिलता यह तो आपको पांस किलो बेशन की कीमत पकड़ते हैं सो रुपे के साब से पकड़ेंगे तो भी पांसु रुपे लेचेता है और तीन किलो आप तेल ले लेजी दो किलो में चल जाएगा लेकिन तीन किलो अगर आप तेल रहेंगे तो कड़ाई में बरोबर ज्यादा तेल रहेगा तो राच्छे से बन पाएगा तो तीन किलो तेल की एवरेज बात करें तो 100 रुपे रखते हैं कोई भी ख पर दोस्तों बचाए आपका 50 रुपे पचास पर पचास पर आपको घर से माल बनाना है तो दोस्तों घर से बनाने के बाद आपको क्या करना है इसकीNe करने जैसे की मैं आपको बता कि पैकिं जो थेली आप देख पार हें तो थेली मम्ılar फ़ार मांन पर आपको केकलगोमे करने को भॉय को बनाना नमकीं आचीक का में बना बहूत क्यों बना सकता है हर एक लेडिस घर में इसको बना सकते हैं, बहुत लोगों को बोड़े अच्छे से बनाना साथ है, अगर फिर भी अगर किसी को नहीं भी आता है, थोड़ा बहुत अगर शीखना है, तो यूटूब पे बहुत सारी वीडियो है, बड़ी असानी से बिना कोई पैसे लगाए, और दुकान के बहार काउंटर लगाया हुगा है, तो आपके पास दुकान नहीं तो आपको क्या करना है, इस तरह से जो भाई से अपने टेबल लगाया हुगा है, जिस पे आपने भाई ने अपने क्या जो भी आइटम है, इनके पास लगबग 30 से 35 आइटम है, मैंने देख वहां पर आपको यह packing का जो material लेडी करके बाहर टेबल पर लगा देना है और जैसे आप देखेंगे कि आपकी जो quality को लोग देखके आपके जो अच्छी से जैसा presentation आप जितना अच्छा रखेंगा आप चाहो तो साथ में एक banner भी लगा सकते हैं तो हमारे यहां पर market से सस्ता नमकीन, ताजा नमकीन, बहुत ही कम rate में मिलता है, अच्छी rate मिलता है इस तरह से आप एक banner लगा सकते हैं जिसके banner को देखके लोग बहुत जल्दे track करेंगे और आपके पास आएंगे और दोस्तों यकीन मानों अगर आपकी quality अच्छी आपने बनाई है और market से rate आपको सस् आपको खाली सरम छोड़ देनी दोस्तों कि कुछ न कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा तो ये बिना पैसे कम पैसे लगा के बहुत ही अच्छा बिजनस है और बहुत सारे लोग इस पर बिजनस करते हैं आप चाहो आपके पास पैसा हो जाए देरे देरे तो आप इसको दुकान में कर सकते हो और दुकान में आपको पता है बहुत तगड़ा मार्जन है क्योंकि मन दुकान में आप चाहो तो इसको ओनलाइन भी बेच सकते हो ओफ-लाइन के साथ-साथ ओनलाइन भी तगड़ी सेल है उसके बाद आपको एक खाली FSCI गा लैसेंस रहता है वो बहुत ही कम पैसे में इस बिजनेस को कैसे स्टार्ट करें और कैसे बैचें यकीन मानों दोस्तो अगर आप पहले दिन से भी आप देखेंगे रिस्पोंस देखेंगे तो कम से कम भी 40-50 खष्टवारास आने से आपको माल को लेके जाएंगे और इसमें मार्जन की बात करें दोस्तो 40-50% में मार्जन है और अच्छा खासा रिस्पोंस मिलता है मैंने कई जगे इसको देखा है और देखने के बाद ये वीडियो दोस्तो आपके लिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा कि बहुत कम पैसे में इसको आप स्टार्ट कर सकते हो और डेली रूटीन व बूरो हूने वाला बिजनेस है दोस्तो दोस्तो रट कीृ कर लेता है डिकों आइटकी ब्राइय रहत की कि बीच चेरेब हैं लोकल क्या रहत सूर आपको बढ़ी आसानी होगी तो आपको जब रेत पता रहे तरह था कौश्टमर को दे क्रीज़े सकते हैं, क्योंकि अगर कुस्टमर भी अगर आइतीन से खरीते रहते हैं, उनको पता है कि मार्किर में अगर थीन-दौ रूपर किलो बिकरा, अगर आफ एप किलो बेचा है, तो आपका बहुत बढ़िया रिस्पोंस वाने आने वाला है अगर तीन सो बेच रहे हैं तब रहे सुरूपे रेट रखे अपने मार्किट से रेट रहे क्योंकि इसका रेट है उमेंगाई के सबसे ऊपर नीचे होता रहता है और लोकल और ब्रांडिड का भी फरक रहता है हो हो सकता है आज वीडियो आप देख पर है हो रख हो सकता है आप इसको पांच साल बात देख पा रहे हैं इसलिए रेट का बोलना सही नहीं है क्योंकि रेट आपको मार्किट में पहले चार दुकानों के पता करना है और उसके बाद उससे आपको 40-50 रुपर रेट कम कर देन है तोछ बात कौालिटी आपको एक नंबर के रखनी है दोस्तों बात कर लेते हैं अबपी प्रोफिट की बात करें तो दोस्तों अगर आफ अगर बहार से स्टार्ट करेंगे पहले दिन आपको 40-50 लोग अगर आप के पास आए अगर 500 ग्राम की पकिंग भी लिए यह मान ल आपने बेचा तो भी अगर 50 रुबे के साब से भेज रखेगें दोस्तो कुम से कम बता रहा हूं आपको 50 रुपे के हिसाब होता है दोस्तों पहले दिन की कमाई बता हाँ आपको, इसरा बहुत सारे लोग कर रहे हैं मारकेटर में आई दिन देखता हूं, तो स्टार्टिंग में आप 1250 इंटू 30 लगबग 35,000 रुपे कर आप पकड़ें तो पहले दिन से आप पहले महीने से 35,000 इस बिजनस में कमा सकते हैं और आपने लगाया कितने हैं दोस्तों मातर 11,000 रुपे तो आप भी विचार करिए कि अगर 11,000 रुपे लगा कर आप 35,000 कम होने वाली है दोस्तों वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलेंगे एक नए बिजनस आइडिया के साथ तब तक लिए जै बारत